नमस्कार मैं शालिंति वारी आप देख रहे हैं पत्रिका आज की बड़ी खबर आज की सियासी खबर कि मद्द प्रदेश में मंत्री मंडल विस्तार की तैयारियां सुरू हो गई हैं कहा जा रहा है कि आसाम को या कल सुबह मंत्री मंडल विस्तार हो सकता है कुछ नए चेहरे मंत्री मंडल में सामिल हो सकते हैं शिवराज सिंग चोहान ने कल राज जिपाल मंगु भाई पटेल से मुलाकात की और अचानक की गई मुलाकात में कही न कही न कही इसके कारिखम को ले करके बात होई है और नए चेहरों को ले कर भी बात होई है कि जिनको शिवरा सिंग चुहान मंत्री बनाना चाहते हैं तो आखिर मद्द प्रदेश में चुनाओं से ठीक एक महीने डेड़ महीने पहले जरूरत क्यों पढ़ी विस्तार की आखिर क्या वज़े है कि भाजपा एक विस्तार की तरफ आगे बढ़ रही है एक मंत्री मंदल विस्तार करना चाह रही है आखिर क्यों नए मंत्रियों की जरूरत पड़ रही है या फिर ये कुछ अलग राजनेतिक खेले बहुत कुछ जो अब हम विस्तार से बात करेंगे जिस पर हम जानेंगे आखिर ये मंत्रिमंडल विस्तार क्यों हो रहा है तो जरा विस्तार से समझिए कि मद्द प्रदेश में डिसंबर में नई सरकार का देश्त खतम होने वाला है तो आपके पास एक महीने का वक्त होगा वहोगा सेप्टेमबर तो एक महीने के लिए कुछ नए मन्त्रिमंडल में सामिल होगे तो आखिर अचानक जरूरत क्यों पढ़ रही है मंत्री मंडल में बैसे अभी चार पद खाली है चार लोगों को मंत्री बनाया जा सकता है और पिछले काफी लंबे समय से मंत्री मंडल विस्तार की मांग भी उठ रही थी भाजपा की भीतत एक आक्रोश भी था कि आकर इन पदों को खाली क्यों रखा गया है क्यों नहीं नए लोगों को मौका दिया जा रहा है क्यों नहीं उन लोगों को तवज़ो दी जा रही है जो बरिस्ट है और जिनको इस सूची में होना चाहिए था मंत्री मंडल की लिस्ट में होना चाहिए उनको तवज़ग क्यों नहीं दी जा रही है अचानक से कल राजनेतिक समी करण बदलते हैं मुखमंत्री शिवराज सिंग चोहान राजभवन पहुंसते हैं और वहीं से एक हवा चलती है कि मद्द प्रदेश में मंत्री मंडल विस्तार होने जा रहा है जिसकी संभावना चता आई गई कि वो आज हो सकता है मुखमंत्री ने अपना सुबह जो कारकम जारी हुआ रात को उसमें उनका एक घंटा आरक्षत था तो माना गया कि साइद उसके भीतर विस्तार हो सकता है लेकिन उसमें नहीं हुआ अब यह कहा जा रहा है कि अस्साम को या तो बहुत शॉर् पूरी कर ली जाएगी लेकिन अभी भी आधिकारिक तोर पर ना सरकार की तरफ से कोई बोल रहा है ना पार्टी की तरफ से कोई बोल रहा है कि विस्तार होने जा रहा है लेकिन अंदर खाने खबर है कि विस्तार की तैयारिया पूरी हो गई है चेहरों पर भी नाम चेहरे जो है वो तै कर लिए गए हैं पहला चेहरा जो आ रहा है वो गौरी संकर विसेन का है बाला घाट से बिदायक हैं दूसरे राजिन शुकला है जो रीवा से बिदायक हैं तीसरा नाम चौकाने बाला है जिस पर थोड़ा से बिवाद की स्थिती भी बनी हुई है तीसरा चेहरा राहुल लोदी हैं जो उमा भारती के भतीजे हैं और कहीं न कहीं उमा भारती को खुश करने के लिए ये एक कोस्स है कि उनको उनके भतीजे को मंत्री बनाया जाए लेकिन यहाँ पर दूसरा विरोध है यहाँ पर जालम सिंग पटेल की भी दावेदारी हो रही है अपना नाम सुझा रहे हैं यानि कि सिंधिया भी अपने कोटे से किसी को मंत्री बनवाना चाते हैं या बाकी लोग जो हैं वो अपने कोटे से किसी को मंत्री बनवाना चाते हैं यानि एक महीने के लिए भी मंत्री बनना है तो उसके लिए भी पार्टी के भीतर कस्मकस शुरू हो गई है अब इनकी जरूट क्यों पढ़ी इस सवाल को जड़ा समझने की कोसिस करते हैं कि इस विस्तार की जरूट क्यों पढ़ रही है दरसल पार्टी के भीतर एक बड़ा वर्ग है जो इस बास से नाराज है कि आखिर इन पदों को खाली क्यों रखा गया जबकि जाती संतुलन और छेत्री संतुलन बिगड़ा हुआ है कैबिनिट विस्तार में दरसल ज़ादा जो मंत्री बने वो सिंध्या कोटे के मंत्री बने और उन्होंने इस छेतरी और जाती संतुलन को कहीं न कहीं बिगाड़ दिया बात यही हो रही कि इन इलाकों में मंत्री दिये जाए आखरी मौके पर जाती संतुलन बिठानी की कोसिस हो रही है तो पिछड़ा वरगायोक के अध्यक्षे गौरी संकर विसेन और बाला घाट इलाके से आते हैं इनका राजनेतिक रसूख पूरे उस इलाके में है और आदिवासी प्रभावित छेत्र में भी इनकी अपनी महात्मूर भूमे का है भाजपा गौरी संकर विसेन के सहारे कमलनात के इलाके तक एक सेंदमारी करना चाहती है क्योंकि कमलनात के छंबाडा के सबी सीटें कमलनात ने 2018 में जीती थी उसमें भाजपा ना गर निगम में है ना उसके अलाबा दूसरी चीजों में है सब जगे भाजपा को हार मिली थी तो कहीं न कहीं, गौरी संकर विसेन जो नाराज चल रहे थे पार्टी से, उनको पिछला बर कायुक का अध्यक्ष बना करके कहीं न कहीं, साधने की कोसिस की थी, तो वो अचानक से उनको मंत्री बना करके, वहाँ पर जाती और छितरी संतुलन बनानी की कोसिस है, जिसका प्र और राजिन शुकला भी पूर मंतरी हैं राजिन शुकला को कैबिनेट में लाने की कोसिस हो रही और लगातार इस बात पर बात हो रही थी कि आखिर राजिन शुकला कैबिनेट से छूट कैसे गए राजिन शुकला का जो रसूख है जो दखल है वो आखिर उनको किनारिक क्यो रखा गया तो ये बिंद में कहीं न कहीं ब्राहमन वर्सस ठाकुर की जो लड़ाई है उससे पाटी को एक अलग तरह का नुकसान हो रहा है वहाँ पर ब्राहमनों की नाराजगी और उसके बाद ठाकुरों की नाराजगी तो यानि चाती और छेतरी संतुलन के लिए वहाँ से राजेन शुकला का चैन किया गया राजेन शुकला को मंत्री बनाने की कवायद हो रही है अगर राजेन शुकला मंत्री बनते हैं तो आप उनके प्रभाव छेतर जो होगा वो पूरा विंद होगा और कहीं न कहीं ब्राहमन चेहरे के तौर पर उनको ब्राहमन नेता के तौ कामिल करके ब्रहमालों को साधने की कोसिस की जा रही है क्यूंकि कहीं न बाजपा के बीतर एक बड़ी बात आ रही है कि इस बार भाजपा को कहीं बिंध में बड़ा नुकसान न उठाना पड़े क्योंकि बिंध की अंदर एक बहुत बड़ा वर्ग है जो ये कह रहा है कि उमा भारती की भी नाराजगी का ध्यान रखा जाए। दावेदार के तोर पर जोड़ा जा रहा है लेकिन एक दूसरा वर्गवी है जो ये कह रहा है कि सबकुछ उमा भारती को क्यों बहतीजा जब बिधायक है उसकी पतनी को जला पंचाय तद्यक्ष बनवा दिया गया है तो अब साइद ये जो दावेदारी है मंत्री की वो उनक पर्वर्देश सरकार में मंत्री रह चुके हैं और कहीं न कहीं बो भी लोधी वोटों को प्रभावित करते हैं लोधी वोट से आते हैं जो लोधी वोट की राजनी थे उसमें प्रभाव रखती हैं तो ऐसे में जालम सिंग पटेल भी दावेदार के तोर पर उभर रहे हैं तो तीन तो इन नामों पर लगातार चर्चा भी हो रही है इन नामों पर बात भी हो रही है और यहां तक कि गौरी संकर विसेन इस बात की को पब्लिकली बोल भी चुके हैं कि उन्हें भोपाल में रहने के लिए कहा गया है उनको कहा गया है कि वो भोपाल में रहे हैं यानि कि उनको संकेत है कि उनको मंत्री बनाया जा रहा है चौथा नाम जो चौथी सीट खा लिए कैबिनेट में चार पद खा लिए तो जो चौथा पद है इसको ले करके अभी भाजपा के भीतर कोई नाम तैर नहीं हुआ है लेकिन अब दबाओ इस बात का बन रहा है कि सिर्फ तीन क्यों चार को हम एड़्जस कर सकते हैं तो हम जब बना रहे हैं जब हम बिस्तार कर रहे हैं चार पदों पर किया जाए चौथा मंत्री भी कैबिनेट में सामिल किया जाए अब चौथा मंत्री कौन होगा? इसको ले करके अब हर वर्ग ने अपनी अपनी दावेदारी जता दी है सिंधिया कोटा भी चाहरा है कि वो अपना एक मंत्री बना ले इसके लावा नरें सिंग तोमर या दूसरे जो भाजपा के धड़े हैं वो भी चाहते हैं कि उनका प्रभाव व्यक्ति भी इस कैबिनेट के भी तरह है जिससे कि वो अपने राजनेतिक रसूख दिखा सकें वो बता सकें कि कैबिनेट में उनका दखल बढ़ा है यानि कि उनकी भूमिका बढ़ी है और चुनाओ के वक्त राजनेतिक माहूल में चुनाओ के वक्त हर कोई अपना कद बढ़ता हुआ दिखाना चाहता है अब जरा इस बात को समझ लीजिए कि आखिर ये विस्तार क्यों क से लाया जाए जिससे कि हम जो जाती है छेतरी संतुलने उसको हम बराबर कर सकें तो ये भी एक बात चल रही है क्योंकि भाजपा के लिए सबसे बड़ा अभी जो टास्क है वो टास्क यही है कि वो जो आखरी मंत्य मंडल विस्तार है क्योंकि अगर ये विस्तार होता है त नहीं बचती है तो फिर भाजपा को कहीं ना कहीं ये सोच करके आगे बढ़ना होगा कि कोई ऐसा कदम न उठे जिससे कि उनका जाती है छेतरी संतुलन गड़ बढ़ाए उनका वोटों का गड़ित बिगड़े तो इसलिए वो लगातार एक एक चेहरे पर बात कर रहे हैं क्य बहुत करीब ही माने जाते हैं लेकिन वो सूची में जगए नहीं बना पाई सिल्वानी से आते हैं यानि राइस अंजले से आते हैं वो दावेदारी इसमें नहीं हो पारी थी उनकी तो उनको दो दिन पहले धीन दियाल अंतियोदे समिती का अध्यक्ष मना करके केबिनेट मंतरी दर्जा दे दिया गया यानि कि उनको इस विस्तार की लड़ाई से बाहर कर दिया गया तो अभी कुछ और विधायक हैं जो इस विस्तार में हैं सुरेंद पटबा भी एक तरह से वो भी अपनी दावेदारी कर रहे हैं भोजपूर से आते हैं राइस अंजले से आते ह मैंने कहाना कि हर आदमी हर जो राजनेतिक रसूख रखता है वो अपनी अपनी दावेदारी अपेस कर रहा है लेकिन संकट अब यही है कि भाजपा ने जिस तरह से ये राग छेड़ा है विस्तार का वो राग वाकई में पूरा हो पाएगा क्या ये चार मंतरी बन पाएंगे या फिर ये कहानी जहां से सुरू होई है वहाँ विरोध के डर से फिर खतम कर दी जाएगी यानि कि जितनी बार मद्द प्रदेश में पिछले कुछ महीनों से विस्तार की अटकले सुरू होती है और उनी के साथ खत्म हो जाती है तो ये देखना होगा कि ये विस्तार होग या फिर ये विस्तार की अटकले बनकर रह जाएंगी क्योंकि अभी तक विस्तार की पूरी संभावना मानी जा रही ही कहा जा रहा है कि आज रात को भी हो सकता है या कल सुबह भी हो सकता है क्योंकि रात को इसलिए कहा जा रहा है लेकिन अभी तक कोई भी आधिकारिक तोर पर ये बोलने को तयार नहीं है कि विस्तार होगा या नहीं होगा होगा तो कौन होगे और नहीं होगा तो क्यों नहीं होगा तो मतलब सारी कहानिया अभी स्कुल मिलाकर कि ये सिर्फ राजनेतिक चर्चा हैं और जो अलग-अलग सो तो मुझे लगता है कि बहुत कुछ चीजें साफ हो जाएंगी कि भाजपा जाती हो छेत्री संतुलन को बनाने या बिगाडने में किस स्थिती में क्या कर पाई तो अभी इसके लिए इंतजार करिए तो बने रही हमारे साथ हम फिर मिलेंगे नई खबर नई जानकारी और राजनेतिक चर्चा के साथ तब तक के लिए नमस्कार